अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शबीना, खुश आमदीद आपको मेरे channel easy recipe by Shabina पे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बरकतों वाले नाम से। आइए हम आपके साथ सहरी की रेसिपी शेयर करते हैं। आपको रमज़ान शरीफ में भी काम आएगी और रमज़ान शरीफ में हमारे बच्चों का स्कूल भी है अब की बार, तो हमको अपने बच्चों की टिफ़िन और lunchbox के लिए भी काम आएगा। इसके लिए सामान हमने जो लिया बिल्कुल बारीक कटी हुई एक प्याज को हमने इस तरीके से बिल्कुल बारीक काटा है और गाजर को हमने कद्दूकस कर लिया है। हमने यहाँ पे सब्ज़ धनिया की पत्ती कटी हुई ली है। आप यहाँ पे कोई भी ग्रीन चीज़ ऐड कर सकते हैं, पालक वगैरह भी डाल सकते हैं। और हमने यहाँ पे हस्ब ज़रूरत नमक लिया है, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर है, थोड़ी सी काली मिर्च है, कुटी हुई लाल मिर्चें हैं और यहाँ पे हमने सब्ज़ मिर्चों को लिया है। आप चाहें तो मिर्चों को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तीन अंडे हैं, बनाने के लिए घी हमने लिया है, पाँच ब्रेड हमने लिया है। एक बाउल में हमने अंडों को तोड़ लिया है और उसमें हम अपनी सभी चीज़ों को ऐड कर देंगे, सब्जियां, मसाले, मिर्चें वगैरह सब कुछ ऐड करके हम बिल्कुल अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। अच्छे तरीके से हमने फेंट लिया है और आइए अब हम बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घी को पैन में थोड़ा ग्रीस कर लेंगे और अपना बैटर इसमें हम डाल देंगे। थोड़ा हल्के से गर्म होने के बाद बैटर को ऐसे से थोड़ा फैला लेंगे और फिर हम उस पर अपना ब्रेड इस तरीके से रख देंगे। आप चाहें तो ज़्यादा भी बैटर फैला के एक साथ दो तीन भी कर सकते हैं। इस तरीके से हमने कर लिया है। थोड़ा एक साइड से पकने देंगे ब्रेड के साथ। एक साइड से पकने के बाद हम इसे पलट लेंगे। एक साइड से देखिए पक चुका है, हम इसे यहाँ पे पलट रहे हैं। बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। थोड़ी देर तक दूसरे साइड पे हम कलर आने देंगे, ब्रेड को सेकने देंगे। ब्रेड सेक जाए तो हम उसे निकाल लेते हैं। आइए पलट के देखते हैं, ब्रेड सेक चुका है। बिल्कुल अच्छे तरीके से देखिए कलर आ गया है। आके हम यहाँ पे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से करते हुए हम अपना दूसरा ब्रेड भी सेक लेंगे। आप इसी तरीके से करते हुए अपना जितना नाश्ता बनाना है सब बना लीजिए। और इस बैटर का बड़ा अच्छा इस्तेमाल ये है कि आप इसको डबल रोटी पे, ब्रेड पे या फिर आप रात की बची हुई बासी रोटी के साथ भी बना सकते हैं। घी को तवे पे फिर से ग्रीस करेंगे और बैटर को हम रोटी के साइज़ से फैला लेंगे। बैटर को हमने रोटी के साइज़ से फैला लिया है। इस पे हम अपनी रात की बची हुई रोटी का इस्तेमाल करके नाश्ता बना रहे हैं। आप चाहे तो बासी रोटी, ताज़ी रोटी, डबल रोटी किसी भी चीज़ से बना सकते हैं नाश्ता। बहुत ही टेस्टी होता है और बच्चे बहुत ही शौक़ से खाते हैं। आप सहरी के लिए, बड़ों के लिए भी बना सकते हैं, बच्चों के लिए भी बना सकते हैं। हमारी सहरी के लिए बहुत ही काम आने वाली टिप्स है। वीडियो अच्छा लगे तो बिल्कुल लाइक कर दें यहाँ पे आके।
देखिए फटाफट से हमने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से नाश्ता बनाना बता दिया है। अब तो बासी रोटी आपके बच्चे मांग मांग के खाया करेंगे इंशाअल्लाह। तो बन के तैयार हो गया, हम गैस को बंद कर देते हैं। फटाफट से दो तरीके से सहरी बनाना हमने बता दिया है। वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़। सामने लगा हुआ बेल का आइकन भी दबा दें। अल्लाह ताला आप सभी पर रमज़ान शरीफ की रहमत और बरकतें नाजिल करे। आप सभी को अपने अपने घरों में खुश और आबाद रखे। वीडियो आखिर तक देखने के लिए बेहद शुक्रिया। हमें भी दुआओं में याद रखें। चलिए मिलते हैं ऐसी ही मज़े मज़े की रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।